Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि digestion क्या है। digestion का सबसे पहला स्टेप होता है इंजेक्शन, यानी Mouth में एंट्री। Mouth को हम बक्कल केविटी भी कहते हैं। सो, सबसे सिंपल यही स्टेप है। सेकंड स्टेप है हमारा digestion, यानी खाने को डाइजेस्ट करना। या गौर करने की बात यह है कि digestion प्रोसेस Mouth में ही शुरू हो जाता है। Teeth को यूज़ करके हम फूड को छोटे-छोटे पीस में ब्रेक डाउन करते हैं। Salivary gland को सलाइवा प्रोड्यूस्ड करती है जो वाटरी लिक्विड होता है। फूड के स्मॉल पीस और सलाइवा को हम Tongue को यूज़ करके मिक्स्ड करते हैं। Then हम इस रिजल्टेंट मिक्सचर को ईज़िली हम स्वालो कर सकते हैं। सलाइवा में एंजाइम होता है जो फूड में प्रेजेंट स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट को शुगर फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। स्वालो करने के बाद फूड पाइप में चला जाता है। फूड पाइप को हम Esophagus भी कहते हैं। Esophagus फूड को स्टोमक तक लेके जाता है, जहां फूड टू से थ्री हॉर्स तक रहता है और डाइजेस्ट होता है। स्टोमक की वॉल्स पर जो ग्लैंड्स होता है वो गैस्ट्रिक जूस प्रोड्यूस करता है। इस जूस के थ्री सब्सटेंस होते हैं, पहला हाइड्रोक्लोरिक एसिड, दूसरा पिप्सिन एंजाइम एंड तीसरा म्यूकस। यहाँ मेन वर्क पिप्सिन एंजाइम का होता है जो फूड में प्रेजेंट प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है और स्मॉल मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या वर्क करता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड गैस्ट्रिक जूस को एसिड में कन्वर्ट करता है या फूड में प्रेजेंट बैक्टीरिया को किल करता है। म्यूकस क्या वर्क करता है? स्टोमक की इनर लाइन को हाइड्रोक्लोरिक एसिड से प्रोटेक्ट करता है। देन पांचली डाइजेस्टिव फूड एंटर करता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। फूड का डाइजेस्ट पूरा हो जाता है। फूड में प्रेजेंट होता है कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन एंड फैट। सबका पूरा digestion यहाँ होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन से पूरा जुड़ा होता है liver, gall bladder, pancreas. Liver alkaline substance produce करता है जिसे हम बाइल कहते हैं, जो Liver में Gallbladder में स्टोर रहता है। बाइल नेचर में एल्कलाइन होता है एंड इसमें सोल्ट होता है जो फूड में प्रेजेंट फूड का स्मॉल पार्टिकल में डिवाइड करता है ताकि एंजाइम से इजीली डाइजेस्ट कर पाए। यहाँ एंजाइम पेनक्रिया से स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है और यहाँ एल्कलाइन मीडियम में ही वर्क करता है। पेनक्रिया से स्मॉल इंटेस्टाइन में पेनक्रिएटिक जूस एंटर करता है, जिसमें थ्री एंजाइम होते हैं। पहला एमिलेज, दूसरा ट्रिप्सिन, तीसरा लिपेज। एमिलेज स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट को ब्रेकडाउन करता है। दूसरा है ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन प्रोटीन का ब्रेकडाउन करता है। एंड लिपेज, लिपेज फैट को ब्रेकडाउन करता है। देन डाइजेस्ट फाइनली कंप्लीट हुआ। स्मॉल इंटेस्टाइन से फूड पास होकर लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है। यहाँ रिमेनिंग फूड का पूरा वाटर रिलीज के हेल्प से लार्ज इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब कर लेता है। देन सॉलिड फूड रेक्टम में चला जाता है।